Sony Meals में आपका स्वागत है। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है पूड़ी, और पूड़ी वो भी खास तरीके की। शुरू करते हैं बनाना। मैंने यहाँ पर पूड़ी बनाने के लिए छोटा सा गोभी, दो आलू, दो प्याज, हरी मिर्च एक आदि और लहसुन लिए हैं। आलू को छील लिए हैं, अच्छे से सारे को धो लिए हैं। अब मिक्सी जार में आलू और प्याज को पतला पतला काट कर और मिक्सी जार में डाल देना है सारे को। अब थोड़ा सा पानी डालना है और इसका चिकना पेस्ट बना लेना है। अब मिक्सिंग बाउल में दो कटोरी आटा डालेंगे। अब उसमें जो पेस्ट बना के रखे थे उसे डाल देंगे। अब एक चम्मच हल्दी, अब एक चम्मच गोलकी, एक चम्मच जीरा गोटा और जवाइन मंगरैल डाल देंगे हथेलियों पर रगड़ कर, और चिली फ्लेक्स डाल देंगे। अब कस्तूरी मेथी डाल देंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक चम्मच रिफाइंड डाल देंगे, जो वीडियो आपको दिखा नहीं पाए हैं। और सारे को अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल डाल कर और इसे गूँथेंगे। जितना ज़रूरत है उतना ही, ज़्यादा पानी नहीं लगता है इसे गूँथने में, क्योंकि जो पेस्ट रहता है वह उससे ही आटा गूँथा जाता है। आटे को हाथ से अच्छे से दाब दाब कर गूँथना है, क्योंकि आटा जितना ही चिकना होगा उतना ही अच्छा पूड़ी बनता है। आटा गुथा चुका है। अब कढ़ाई गर्म हो गया, उसमें रिफाइंड डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा सा सूखा आटा ले लेंगे और उसे गोला कर लेंगे। गोला को सूखा आटा में लपेट देंगे और उसे बेल लेंगे। सूखा आटा यूज नहीं करना चाहते हैं तो आप उस जगह रिफाइंड का यूज करें। गोला में थोड़ा सा रिफाइंड लगाकर और उसे बेल लें और इसे इस तरह से छनौटा से इस तरह से हिला डुला देना है और उसे फिर पलट देना है। अब पूड़ी तैयार हो चुका है, उसे निकाल लेंगे। फिर दूसरा इसी तरह से बेल के और उसे बेल कर तलने के लिए डाल देंगे और इसी तरह से छनौटा से उसे हिला डुला देंगे और पूड़ी जो है अब बन के तैयार हो चुका है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।